हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ईवीएस की सीरीज चल रही थी उसको कंटिन्यू रखते हैं। आज सिक्सटीन चैप्टर है क्लास फाइव का और इसको आगे करते हैं। इसमें क्या है सिक्सटीन चैप्टर में कि कौन करेगा यह काम। यहाँ पे जो छूत छूत वगैरह की बात होती है, छुआछूत की, उसके बारे में यहाँ बताया गया है कि कौन क्या काम करेगा, तो इसके बारे में जानते हैं। इसमें ऐसा ज़्यादा कुछ खास नहीं है। पॉइंट की बात अपन करते हैं कि यहाँ पे छुआछूत के बारे में बच्चों को बताना है कि ऐसा छुआछूत नहीं मानना है, किसी भी जाति किसी भी कास्ट के प्रति, कोई किसी का भी किसी भी कास्ट का हो, सभी को काम सब करना होता है, किसी एक कास्ट के लिए कोई काम नहीं होता है। तो यहाँ पे जो पेडागॉजिकल दिया हुआ है उसमें बात कर लेते हैं। अपने इलाके के लोगों में से उनकी चर्चा हो सकती है जिन्होंने ऐसे बदलाव लाने की कोशिश की है। छुआछूत के भेदभाव पर खबरों का इस्तेमाल करके बच्चों को इन बातों के प्रति संवेदनशील होने के लिए प्रेरित करना है, यानी कि बच्चों को बताना है कि छुआछूत करना नहीं है, सभी सब सब लोग इंसान हैं, सबको एक से काम मिल सकते हैं, सबको एक सब हर काम कर सकता है। तो यहाँ पे गांधी जी एक कहानी दी हुई है कि गांधी जी आते हैं, छुआछूत के खिलाफ होते हैं, ये छुआछूत का जो भेदभाव होता है उसको मिटाने की बात करते हैं। ठीक है, यहाँ पे इसी छुआछूत के से एक कहानी पढ़ लेते हैं कि ऐसा भी एक बचपन, यह बात लगभग सौ साल पुरानी है। सात साल का भीम महाराष्ट्र के गो, गोरे गांव में अपने पिता के साथ छुट्टियां मनाने गया था। उसने देखा कि एक नाई किसी बड़े किसान की भैंस की खाल पर उगे लंबे लंबे बाल साफ कर रहा था। भीम को अचानक अपने बड़े बढ़े हुए बालों का ख्याल आ गया, तो उसने भीम ने नाई के पास जाकर अपने बाल काटने को कहा। नाई फट से बोल पड़ा कि तुम्हारे बाल मैं का, मैं तुम्हारे बाल काटूंगा तो मैं मैं और मेरा उस्तरा दोनों गंदे हो जाएंगे। अरे क्या इंसान के बाल काटना भैंस की खाल साफ करने से ज़्यादा गंदा काम है, ये भीम ने सोचा। फिर आगे चलकर यही भीम भीमराव यानी बाबा साहब अंबेडकर के नाम से दुनिया भर में मशहूर हो गए। भीमराव अंबेडकर, उन्होंने छुआछूत के खिलाफ एकदम वो हुए कि छुआछूत नहीं करना है। बाबा साहब की अगुवाई में ही हमारे देश का संविधान तैयार हुआ। जो बाबा साहब अंबेडकर थे वही भीम थे। तो यहाँ पे और आगे बात करते हैं इस चैप्टर में। यहाँ पे ये याद रखना है कि जो वर्धा शहर है, ये वर्धा कहाँ पे आता है, महाराष्ट्र में आता है। वर्धा शहर महाराष्ट्र में आता है, इसको याद रखना है। और चलिए आगे चलते हैं, इस चैप्टर में इतना ही दिया हुआ है। यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर है फौद ली दीवार। तो यहाँ पे लड़कियों के बारे में जो लिंग पूर्वाग्रह चलते आ रहा है उसके प्रति बच्चों को सजग करना है कि लिंग स्टीरियोटाइप या लिंग भेद से दूर रहना है। चमकते सितारे यहाँ पे लड़कियों के लिए बोला गया है कि ये लड़कियाँ चमकते सितारे हैं। इंडियन एक्सप्रेस 2007 की बात हो, हो रही है। यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ते हैं। सामने जो परिवार को चलाने के लिए बर्तन मांजती थी, लिंग भेद की दीवार भी जो उसकी माँ ने उसके सामने खड़ी की थी। आजकल की उसमें जो लोगों में ये जिस घर में ये बोलते हैं कि तुम लड़की हो तो तुम बर्तन ही मांजोगी, तुम यही करोगी, खाना बनाओगी, बाहर नहीं जाओगी, खेलोगी कूदोगी नहीं, या तुम बाहर के काम नहीं कर सकती हो, तो ये एक प्रकार का लिंग भेद है या लिंग स्टीरियोटाइप है। तो ऐसा नहीं करना है, इसको ख़त्म करना है। यहाँ पे ये आपके सामने दिया हुआ है एकदम चमकते सितारे, ये लड़कियाँ हैं जो बास्केटबॉल टीम के लिए हैं। आज अफसाना खुद एक बुलंद मजबूत दीवार है, मुंबई की नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की है।
आज वह प्रेरणा है अन्य पांच लड़कियों के लिए जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को छोड़कर पहुंची बास्केटबॉल कोर्ट में। ठीक है, आज अफसाना एक सितारा है एक उभरती टीम का, जो लड़कियों की टीम थी बास्केटबॉल के लिए। तो यहाँ पे ये बताना है कि लड़कियाँ भी बास्केटबॉल या हर कोई गेम जो लड़के खेलते हैं वो तो लड़कियाँ भी खेल सकती हैं। हमने वहाँ है, यहाँ पे लड़कियों के बारे में सिर्फ यही बताना है कि जो लिंग स्टीरियोटाइप चल रहा है तो उसको ख़त्म करना है, हर कोई कुछ भी कर सकता है, लड़कियाँ भी लड़कों के काम कर सकती हैं। यहाँ पे पैडागॉजिकल दिया हुआ है, इस पर बात करते हैं। बच्चों के अपने खेल के अनुभवों को सुने, इन मुद्दों पर बच्चों की अपनी समझ पर चर्चा करवाई जा सकती है। लड़के लड़कियों के खेल एक से हों, मतलब कोई लिंग भेद नहीं रखना है, सभी को खेलने का बराबर मौका मिले इत्यादि। यहाँ पे यही पॉइंट दिया हुआ है, सभी बच्चों को बताना है कि कोई लिंग भेद की बात नहीं करना है। यदि कोई ऐसा गेम है जो लड़कों के लिए है तो उसमें वो गेम लड़कियाँ भी खेल सकती हैं और लड़के भी खेल सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि ये इकलौता ऐसा गेम है जो लड़के भर खेल सकते हैं या लड़कियाँ भर खेल सकती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इस इस चैप्टर का पूरा सारांश है कि लिंग भेद को समाप्त करना है। यहाँ पे एक और पैडागॉजिकल पॉइंट दिया हुआ है, बात करते हैं। कक्षा में बच्चों की टोलियां बनाकर उन्हें अलग अलग खेल खेलने के मौके दें। बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वे टीम गेम्स में अपने लिए ना खेलकर टीम के लिए मिलकर खेलें। यहाँ पे जब टीम में खेलते हैं तो टीम में ये भी ध्यान रखना है कि एक अपने बारे में नहीं सोचना है, हमारी पूरी टीम है और ये हमारी टीम सब हमारे लिए हमारे लिए है। ठीक है, तो अपने लिए ना खेलकर पूरी टीम के लिए खेलना है। हम्म, चलिए इस चैप्टर में इतना ही दिया हुआ है। नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे अपन। ये चैप्टर एटीन है, इसमें पढ़ना है जाते भाई के बारे में, यानी कि ये जाएं तो जाएं कहाँ, ये चैप्टर का नाम है। तो इनको अपना ये जो जहाँ ये इनका आवास था इनको ये छोड़ के जाना पड़ जाता है। यहाँ पे बांध बनना होता है सरकारी कामकाज के उससे। तो कभी-कभी किसी भी वजह से अपना घर छोड़ के जाना पड़ जाता है, कहीं तबादला हो जाता है, कहीं हमें किसी जगह नौकरी करनी होती है प्राइवेट, अपना अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि इनको घर छोड़ के जाना पड़ रहा है। ये पैडागॉजिकल पॉइंट दिया हुआ है, इसको बात करते हैं। शांत होकर आवाज़ें सुनने से बच्चों को शांति और सन्नाटे का अंतर महसूस होगा। जब सभी बच्चे चुप हो जाते हैं तब कक्षा में शांति हो जाती है, लेकिन और कई आवाज़ें सुनाई दे रही होती हैं, ऐसे में सन्नाटा नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे और आगे इस चैप्टर में अपने अपने काम के लिए तो ऐसा कोई पॉइंट नहीं है। एक और पॉइंट है यहाँ पे पैडागॉजिकल, इस पे बात कर लेते हैं। बांध के बारे में बच्चों की समझ को स्पष्ट करें। इसके लिए इलाके या आसपास बने बांध का उदाहरण लिया जा सकता है। बांध बनाने से कुछ लोगों का को फ़ायदा होगा तो क्या कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें नुकसान हो सकता है, इन बातों पर चर्चा की जा सकती है। पे नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, अपनी जगह से हटा दिया जाना और यह और तबादला होना, इन दोनों में होने वाली परेशानियां अलग-अलग होती हैं। देश के विकास के लिए बहुत सारी बड़ी-बड़ी योजनाएं बनती हैं, जैसे पुल, कारखाने, हवाई इत्यादि। क्या इनसे सभी लोग की भलाई होती है, इस पर बातचीत की जाए। रोज़ खबरों में आने वाली घटनाओं से जोड़ा जाए। तो जो सरकारी कामकाज होते हैं, योजनाएं बनती हैं, तो इनमें हाँ सभी का फ़ायदा ही होता है। तो इस पर बात करते हैं और नेक्स्ट चैप्टर चलते हैं। यहाँ पे इसमें इतना ही दिया हुआ है।
यहाँ पे ये चैप्टर है किसानों की कहानी बीज की जुबानी, मैं हूँ नन्हा बाजरा, यानी कि जो बाजरे की खेती होती है उसके बारे में यहाँ पे बात करना है। हालाँकि किसानों के बारे, किसानों की जितनी भी खेती होती है उसमें भी बात कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो बाजरा की खेती होती है उस पर ये हाईलाइटेड पॉइंट है। तो यहाँ पे मैं जन्मा था गुजरात के बनगाम में। यहाँ पे ये याद रखना है कि बनगाम कहाँ पे आता है, गुजरात में आता है। ये छोटे छोटे जो गाँव के नाम हैं जो NCERT में नोटेड हैं वो ध्यान रखना है अपन को। बाकी ऐसे तो बहुत है, लेकिन जो NCERT में दिए हुए हैं उनको याद रखना है। ये यहीं से जो पूछ देता है सीटेट में तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे ये बीजों के बारे में बताया गया है कि हम कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियाँ, कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियाँ बिछाई और जब बीजों के साथ में भी यही करने लगे, मतलब कि जो बीजों को काफ़ी टाइम तक रखते हैं तो वो कैसे रखते हैं, एक लकड़ी के बक्से में रख करके उसमें नीम की पत्तियों को बिछा करके बीजों को रखते हैं ताकि वो लंबे समय तक रहे, ख़राब नहीं हो, ठीक है। यहाँ पे शिक्षक के लिए दिया हुआ है, पाठ को शुरू करने से पहले बच्चों से उनके अनुभव अवश्य सुनें। पाठ में बाजरा मात्र एक उदाहरण है। बच्चे अपने इलाके में उगने वाली सभी फसलों तथा सब्जियों को उगाने में जो बदलाव देखते हैं उन्हें भी बताने को कहें, ठीक है। यहाँ पे ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये याद रखना है। यहाँ पे उधी, जो ये उधेऊ है, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, हाँ, ये उधेऊ गुजराती में, उधेऊ का मतलब है उल्टा, ठीक है, उधेऊ का मतलब उल्टा होता है गुजराती में। तो यहाँ पे जो उसने उल्टा रखकर अंगारों के मटके को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता है, कहाँ पे, गुजरात में। ये गुजरात के बारे में दिया हुआ है। तो गुजरात में तीज त्यौहार में जो सब्जी वगैरह बनती है तो कैसे बनती है, कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रख रख कर सब्जी को पकाया जाता है। इस पकी सब्जी को कहते हैं हम उंधेऊ, ठीक है। गुजराती में उंधेऊ का मतलब होता है उल्टा। उंधेऊ के साथ और भी याद रखना है, उंधेऊ के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटियों की सौंधी खुशबू, साथ में घर के दूध का मक्खन, दही और जितनी चाहे उतनी छाछ। ये गुजरात के लिए खाना अपन याद रख सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि गुजरात में कैसे खाया जाता है। तो जो सब्जी बनती है वो उल्टे उल्टे मटके को रख के बनाई जाती है और चूल्हे से बनी बाजरे की रोटियाँ जो खाई जाती हैं और दूध का मक्खन, दही और चाहे छाछ, छाछ यानी मट्ठा, तो ये खाया जाता है, ठीक। करते हैं यहाँ पे ये ट्वेंटी चैप्टर है किसके जंगल, जंगल की बेटी। यहाँ पे ये जंगल की बेटी किसे कहा गया है ये याद रखना है, जंगल की बेटी सूरमणि को कहा गया है। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि जो ये जंगल की बात हो रही है तो ये कहाँ की बात है, झारखंड में। ये झारखंड की बात हो रही है। जो सूरमणि है, सूरमणि का संबंध झारखंड से है और झारखंड में कौन सी भाषा बोली जाती है, कुंडुक भाषा बोली जाती है। ये भी एक बार क्वेश्चन आया हुआ था पिछली टाइम कि कुंडुक कहाँ की भाषा है, तो ये झारखंड की भाषा है, ठीक है। सूरमणि का संबंध झारखंड से है, सूरमणि कुंडुक भाषा बोलती है और इसे ही जंगल की बेटी कहा गया है। ये लिखा हुआ झारखंड के इन जंगलों में घूमते घूमते समय सूरमणि बच्चों को वहाँ के पेड़ पौधों और जानवरों की पहचान कराती है। मतलब सूरमणि एकदम जंगल में ही रहती है और उसे जंगल की बेटी भी कहा जाता है।
ठीक है, ये पूरा आदिवासियों का एरिया है। अब यहाँ पे पॉइंट एक पढ़ते हैं, यह एक सच्ची कहानी है। सूरमणि एक चमकता सितारा या गर्ल स्टार है। अच्छा, गर्ल स्टार से आपको याद आया होगा, एक फोर्थ क्लास में भी गर्ल स्टार नाम से एक नाम आया था, तो वो किसका नाम था आप मुझे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा कि वह किसका नाम था। मैं इस अभी कमेंट कर दीजिए आप, मैं इस वीडियो के लास्ट सेशन में वो नाम बताऊंगी आपको। ठीक है, तो यहाँ पे सूरमणि एक चमकता सितारा गर्ल स्टार है। चमकते सितारे उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानी है जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी ज़िंदगी बदल दी। ये एकदम वही पॉइंट नोटेड है जो फोर्थ क्लास में नोट था, तो आपको वो नाम बता देना है कमेंट में। शिक्षक संकेत, कक्षा में जंगल के बारे में चर्चा करते समय अपने उनके अपने अनुभव पूछें। केवल सेकंडों पेड़ लगाने, सैकड़ों पेड़ लगाने से जंगल नहीं बनते हैं। जंगलों के बारे में समझ बनाने के लिए यह भी बातचीत हो कि जंगल में उगने वाले पेड़ पौधे और वहाँ के जानवरों को कैसा ताना बाना है, उनके भोजन, आवास, सुरक्षा के लिए उनकी एक दूसरे पर कैसी निर्भरता है, ये बच्चों को बताना है। ठीक है, आगे बात करते हैं। यहाँ पे सूरमणि का तोरांग पढ़ते हैं कि सूरमणि जो तोरांग था, तोरांग किसे कहती थी? सूरमणि 21 साल की थी जब उसने बीसवीं दीदी और कई लोगों की मदद से एक केंद्र खोला। उसने इस जगह का नाम तोरांग रखा। तोरांग कुंडुक भाषा में तोरांग का मतलब होता है जंगल। ठीक है, तोरांग का मतलब क्या होता है कुंडुक भाषा में जंगल, क्योंकि ये झारखंड की थी, झारखंड में कुंडुक भाषा बोली जाती है। ठीक है, और यहाँ पे एक ये याद रखना है कि जो उन्होंने ये सूरमणि ने क्या चलाया था, जंगल बचाओ आंदोलन। एक सेकेंड में दिखाती हूँ आपको। हम्म, ये जो सूरमणि थी, सूरमणि ने एक थी बीस वासवी दीदी, तो उस वासवी दीदी से मिल करके क्या चलाया था, झार झारखंड में जंग झारखंड जंगल बचाओ आंदोलन का काम करने लगी थी। वहीं पे इन्होंने तोरांग का बन तोरांग बनवाया और तोरांग को कुंडुक भाषा में जंगल बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे पेडागोजिकल के लिए दिया हुआ है, बड़े बड़े बांध, सड़कों तथा खदानों के बनने की आवश्यकता तथा उनके प्रभावों पर एक कक्षा में बातचीत की जाए। जमीन के नीचे या पानी या खनिज निकालना, समुद्र में से मछली पकड़ना, पेट्रोल का इस्तेमाल सभी के साझे खजाने से है। यह सभी आज एक सुलगता हुआ सवाल है। इन सब पर चर्चा होना जरूरी है, बच्चों से इन पर चर्चा करना है। ठीक है, और आगे इसमें क्या है, जंगल अधिकार कानून। ये जंगल अधिकार कानून कब आया था? सन 2007 में आया था, ध्यान रखना है। यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है। जो लोग कम से कम 25 साल तक जंगल में रह रह गए हैं, रह रहे हैं, या वो उनको 25 साल हो गए हैं जंगल में रहते, तो उनका वहाँ हक है। जंगल पर हर एक जो जंगल में जो भी पैदा होने वाली चीज़ें हैं उन पर उनका हक है, उन्हें जंगल से हटाया ना जाए। जंगल बचाने का काम भी भी उनका ग्राम सभा करे। यानी कि जो पच्चीस साल तक जंगल में रह लेता है तो उनको जंगल में उगने वाली चीज़ें, लकड़ी, पेड़ पौधे, फल, उन पर सब पर उनका अधिकार है। ठीक, जंगल अधिकार अधिकार कानून सन 2007 में आया था। यहाँ पे ये मैप दिया हुआ है, मैप को भी आपको एक बार पढ़ के जाना है पूरा। आप मैप और पढ़ लीजिएगा, ध्यान से देखिएगा क्या कहाँ पे है। इसमें पूछ देता है कि आप दिल्ली के सापेक्ष खड़े हैं तो उत्तर में क्या है, पूरब में क्या है, पश्चिम में क्या है, ऐसे सब पूछते हैं। सीटेट में एक क्वेश्चन जरूर यहाँ से आता है, तो मैप के बारे में भी आपको जानकारियाँ पूरी होनी चाहिए। एक यहाँ पे मिजोरम की खेती की लॉटरी, झारखंड के जंगलों के बारे में तुमने सूरमणि की कहानी से पढ़ा है। मिजोरम राज्य के पहाड़ों पर कैसे जंगल होते हैं, यहाँ पे ये ध्यान रखना है। मिजोरम जो है वहाँ पे चावल की खेती की जाती है।
ठीक है, और झूम खेती की पहली चर्चा भी मिजोरम में, जो झूम खेती है तो झूम खेती भी मिजोरम से कनेक्टेड है, ये याद रखना है। मिजोरम में चावल की खेती भी होती है, झूम खेती भी होती है। तो यहाँ पे एक टीन ज़मीन मांग ली, छोटी माथुनी पूछी एक टीन ज़मीन, यहाँ पे एक टीन बीज मतलब जो एक टीन ज़मीन होती है वो क्या है, एक टीन बीज हम जितनी ज़मीन में बोते हैं। एक बार क्वेश्चन आया हुआ था एक टीन ज़मीन क्या, तो एक टीन बीज हम जितनी ज़मीन में बोते हैं उसे एक टीन ज़मीन बोलते हैं। एक टीन जो ज़मीन होती है वो एक टीन ज़मीन क्या है, जब हम एक टीन बीज जितनी ज़मीन में बो देते हैं वह एक टीन ज़मीन है। याद रखना ही आया हुआ है, जिनको मैं बता रही हूँ कि आया हुआ है तो उसको तो बिल्कुल याद ही रखना है पॉइंट को, तो ये याद रखना है। और आगे की बात करते हैं, मिजोरम, मिजोरम यहाँ पे है, झूम खेती के बारे में पढ़ते हैं। झूम खेती मिजोरम में होती है, ये भी याद रखना है। झूम खेती एक तरीका निराला है, एक फसल कटने के बाद ज़मीन को कुछ साल तक आराम करने देते हैं, उसमें खेती नहीं करते हैं। इस जगह से बांस या जंगल उग जाता है, उसे उखाड़ते नहीं हैं, बस गिराकर जला देते हैं। यह राख ज़मीन में खाद का काम करती है। ज़मीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ ना जलें, जंगलों को नुकसान ना पहुंचे, यह भी देखना पड़ता है। फिर जब इस ज़मीन में खेती की बारी आती है तो ज़मीन को जोता नहीं जाता है, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग-अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्ची, चावल बोए जाते हैं। तो यहाँ पे झूम खेती के बारे में अपन ने पढ़ा, तो इसको एकदम नोट रखना है कि झूम खेती में क्या करना है कि जो फसल की कटाई हो जाती है उसके बाद कुछ साल तक उसको छोड़ देते हैं ऐसे ही खुला, और फिर जो उसमें बांस या जंगल जो उग जाता है तो उसे उखाड़ते नहीं हैं, बस गिराकर जला देते हैं। और जब उसमें ज़मीन में खाद का काम करती है तो जो जो जल जाता है उसमें खाद का काम करती है। ज़मीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ ना जलें ये भी ध्यान रखना होता है, जंगल को नुकसान ना पहुँचे। और जब झूम खेती में बारी बारी से हर प्रकार की फसल बोई जाती है। तो यहाँ पे ये झूम खेती के बारे में याद रखना है, बिल्कुल याद रखिएगा। इसमें कई बार क्वेश्चन आता है झूम खेती के, इसमें तीन चार पॉइंट लिखे रहेंगे और उसमें क्या सही है क्या गलत है ये छांटना होता है। जो चेराव नाच होता है इसके बारे में याद रखना है कि चेराव नाच होता है जो कहाँ होता है तो वह मिजोरम में होता है। ये फसल पकने पर गाँव में सबसे बड़ा त्यौहार है। जब मिजोरम में फसल पकती है चावल की तो वहाँ पे ये चेराव नाच करते हैं, ठीक है। और आगे की बात करते हैं, यहाँ पे मिजोरम में लगभग तीन चौथाई लोग जंगलों में जंगलों से जुड़े हुए हैं, यहाँ पे ये भी याद रखना है। इस चैप्टर में इतना ही दिया हुआ है। मेन इंपॉर्टेंट है झूम खेती के बारे में याद रखिएगा। चेराव नाच मिजोरम से कनेक्टेड है। चावल की खेती मिजोरम में की जाती है, झूम खेती मिजोरम में होती है। और जो एक टीन ज़मीन थी वो एक टीन ज़मीन क्या थी कि एक टीन बीज जितनी ज़मीन में बोया जाता है उसे एक टीन ज़मीन हम कहते हैं। और सूरमणि का संबंध झारखंड से है, झारखंड में कुंडुक भाषा बोली जाती है। सूरमणि को जंगल की बेटी या चमकता सितारा है, गर्ल स्टार कहा जाता है। और इसी चैप्टर में मैंने बताया था जो फोर्थ क्लास में चमकता सितारा आया था, गर्ल स्टार किसे कहा गया है, तो वो अनीता को कहा गया है, जो मधुमक्खियों का पालन करती थी, ठीक है। अनीता, अनीता कुशवाहा थी जो मधुमक्खियों का पालन करती थी, उसे गर्ल स्टार कहा जाता था। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं। यहाँ पे ये ट्वेंटी वन चैप्टर है, किसकी झलक किसकी छाप। तो इस चैप्टर में ज़्यादा ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, पेडागॉजिकल दिया हुआ है, इसमें बात कर लेते हैं। कक्षा तीन में हमने बच्चों के अपने परिवार के लोगों से मिलते जुलते गुणों के बारे में पढ़ा।
यहाँ पे मिलते जुलते गुणों के बारे में पढ़ा था। अपने दूर के रिश्तेदारों में भी कुछ गुण मिलते जुलते होते हैं, इस बारे में चर्चा करना अच्छा होगा। बच्चों के, बच्चों से उनके अनुभव पूछें, ठीक है। यहाँ पे बच्चों से पूछना है उनके अनुभव क्या है, वो अपने घर परिवार के बारे में। और इसमें ऐसा कुछ खास दिया नहीं है इंपॉर्टेंट। यहाँ पे ये याद रखना है कि जो मटर का प्रयोग था तो वो किसने किया था, ऑस्ट्रिया में रहने वाले ग्रेगर जॉन मेंडल का जन्म एट्टी, एटीन ट्वेंटी टू में हुआ था और ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर के पौधे पर प्रयोग किया था। तो इस पर इतना ही याद रखना है कि जो मटर का प्रयोग था वो किसने किया था, ग्रेगर जॉन मेंडल में, और ये ग्रेगर जॉन मेंडल ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे। अठारह सौ बाईस में इनका जन्म हुआ था। इसने क्या बताया था कि जो मेंडल ने, मेंडल ने तो यह बताया कि मटर की अगली पीढ़ी के पौधे से ज़्यादा पीले बीज वाले ही होंगे। इस तरह उन्होंने बताया कि अगली पीढ़ी में चिकने बीज ज़्यादा होंगे, चिकने और पीले बीज। ये उनके जो प्रयोग उन्होंने किया था उनका निष्कर्ष निकला था। यहाँ पे पैडागॉजी के लिए दिया हुआ है, बच्चों को पोलियो जैसी बीमारी के बारे में बताएँ जो जीवाणु से फैलती हैं, जन्मजात नहीं होती हैं। इनके बारे में कुष्ठ रोग के बारे में गलत धारणाएं लोगों के मन में बनी रहती हैं, तो इनके इलाज कैसे और कहाँ हो सकते हैं, इस पर चर्चा बातचीत करनी है, चर्चा करनी है, ठीक है। अभी नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं। यहाँ पे ये ट्वेंटी टू चैप्टर है, फिर चला काफिला, ये क्लास फाइव का लास्ट चैप्टर है। तो इस चैप्टर में फिर चला काफिला की बात करते हैं कि मतलब फिर से वहाँ से कहीं से चलना पड़ता है। तो यहाँ पे जब चले तो खेती वेती होती, खेती बाड़ी की जाती है, तो उसमें ये बताना है कि जब खेती होती है तो पानी की व्यवस्थाएँ कैसे कहाँ पे होती हैं। बस इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट और नहीं दिया है, ये पेडागॉजिकल पॉइंट पढ़ लेते हैं। बच्चों को ध्यान इस ओर दिलाएँ कि गन्ने के इन खेतों में सिंचाई के साधन होने के कारण बारिश के पानी के बिना भी खेती हो पाती है। बच्चों से खेती में सिंचाई के अलग अलग तरीके के बारे में चर्चा करें, चित्र बनवाएँ जैसे ट्यूबवेल, नहर निकालना इत्यादि। इनको बताना है कि जो खेती होती है तो वो बारिश यदि नहीं भी हो रही तो भी खेती के बहुत सारे ऐसे साधन हैं जो हम खेती कर सकते हैं, उनको पानी दिया जा सकता है। इनको अपना अपना काम यहाँ पे बताया जा रहा है कि कौन क्या काम करेगा, ठीक है। बस इस चैप्टर में इतना ही दिया हुआ था। ये क्लास फाइव की कंप्लीट हो गई। अब नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, यदि क्लास सिक्स की मैं बनाऊँगी तो अभी कुछ दिन रुक के, ठीक है। Thank you for watching.